अब तक आप लोगों ने इस चैनल के ऊपर काफ़ी सारी स्मार्ट वॉचेस की वीडियो देखी होंगी, जिसमें आपको एमुलेट प्लस कॉलिंग, इसके अलावा बहुत सारे स्पोर्ट्स मोड भी मिलते हैं आपको स्मार्ट वॉचेस में। बट मेरे पास अभी एक ऐसी स्मार्ट वॉच आई है जिसमें आपको काफ़ी तगड़ी डिस्प्ले प्रोवाइड की गई है, मतलब एमुलेट का फीचर प्रोवाइड किया गया है। इसके अलावा और भी बहुत सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे और यहाँ पे आपको काफ़ी प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी भी देखने को मिलेगी स्मार्ट वॉच में, जो कि आती है फायरबोल्ट की तरफ से Fire Boltt Dagger. इस स्मार्ट वॉच में आपको काफ़ी सारे फीचर्स भर भर के मिल जाते हैं। इसके अलावा काफ़ी प्रीमियम देखने में भी लगती है और मुझे भी राउंड वाले स्मार्ट वॉच बहुत ज़्यादा पसंद है। तो फटाफट चलते हैं, करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं क्या क्या है बॉक्स में, कैसी दिखती है स्मार्ट वॉच, जिसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, बिल्ड क्वालिटी कैसी है, कैसे वर्क करते हैं सेंसर्स, सारी चीज़ों को टेस्ट करेंगे वीडियो में, तो एंड तक बने रहना आप लोग। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। बॉक्स की बात कर लेते हैं, सबसे पहले आपको वॉच की प्रिंटिंग मिलती है। इसके अलावा नीचे आपको ब्रांड एम्बेसडर भी देखने को मिलते हैं मिस्टर धोनी। इसके अलावा बॉक्स के साइड में और बैक साइड में कुछ हाईलाइट फीचर्स लिखे हुए हैं जिसके बारे में आगे हम बात करने वाले हैं। बॉक्स ओपन करते ही सबसे पहले मिलता है यूजर मैनुअल, इसके अलावा वारंटी कार्ड, साथ ही साथ कुछ सब्सक्रिप्शन कार्ड भी देखने को मिल जाएंगे और मिलता है पोको पिन चार्जिंग केबल, जिसके थ्रू इस वॉच को आप चार्ज कर पाओगे। और ये स्मार्ट वॉच जो कि राउंड डायल के साथ आती है और काफी प्रीमियम देखने में लग रही है। डिटेल में आगे हम बात करेंगे। वॉच के सेटअप एंड एप्लीकेशन की बात करूं तो आप लोगों को फिट क्लाउड प्रो ऐप को इंस्टॉल करना होगा इस वॉच को पेयर करने के लिए। बहुत ही इजी सा प्रोसेस है, आप लोग ऐड डिवाइस पे जाओगे, इस वॉच को ऐड करके पेयर कर पाओगे। और ऐप का लिंक भी मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो उसको भी जाके चेकआउट कर लेना। अब चलते हैं और बात करते हैं इस वॉच के बिल्ड एंड डिज़ाइन के बारे में। तो यहाँ पे आपको फुल्ली मेटेलिक बॉडी मिल जाती है यार, काफ़ी सॉलिड मटेरियल को यूज़ किया गया है इस वॉच के लिए और वहीं बैक साइड में पॉलीकार्बोनेट का यूज़ किया गया है। और इसके अलावा यहाँ पे आपको दिख जाएगा चार्जिंग पॉइंट, इसके अलावा हार्ट रेट और एस पी ओ टू का सेंसर भी प्रोवाइड किया गया है। और साइड में आपको दो बटन प्रोवाइड किए गए हैं, ऊपर वाले बटन को प्रेस करके आप डायरेक्ट मेन मेन्यू में चले जाते हो, जहाँ पे आपको वॉच के सारे फीचर्स शो हो जाएंगे, और नीचे वाले बटन को प्रेस करके आप बैक जा सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे आपको स्पीकर और माइक भी प्रोवाइड किया गया है, जिसके थ्रू आप लोग ब्लूटूथ कॉलिंग को यूज कर पाते हो। और साथ ही साथ बात कर लेते हैं स्ट्रैप के बारे में, तो यहाँ पे आपको 22 mm का स्ट्रैप मिलता है, जिसकी क्वालिटी काफी सुपर्ब है यार, मतलब डस्ट वगैरह जल्दी एब्सॉर्ब नहीं करते हैं। बाकी ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो आप लोगों के सामने यार काफी टॉप नॉच क्वालिटी प्रोवाइड कर रही है कंपनी यहाँ पे इस प्राइस सेगमेंट के अंदर। अब चलते हैं और बात करते हैं इस वॉच के हाईलाइट फीचर के बारे में, जो कि है इसका डिस्प्ले। तो यहाँ पे आपको 1.43 इंच की AMOLED plus always on display देखने को मिल जाएगा, जिसकी क्वालिटी काफ़ी सुपर्ब है यार। आउटडोर इंडोर कहीं भी आप लोग यूज़ करोगे ना तो विजिबिलिटी में कोई भी ऐसी दिक्कत नहीं आएगी आप लोगों को। और इसी के साथ साथ यहाँ पे आपको 600 निट्स की ब्राइटनेस भी देखने को मिलेगी इस वॉच में, जिसकी वजह से विजिबिलिटी और भी तगड़ी हो जाती है और डिस्प्ले की क्वालिटी और भी इन्हेंस हो जाती है। और इस वॉच में आप लोग अपना कस्टम वॉच फेस भी लगा सकते हो, जिसके अंदर आपको काफ़ी ज़बरदस्त कलर एक्यूरेसी देखने को मिल जाएगी। और इस वॉच को अगर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ यूज़ करते हो तो भी आपको ऐसी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है इंडोर आउटडोर कहीं पर भी, विजिबिलिटी काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिल जाएगी। ओवरऑल डिस्प्ले की बात करूँ तो काफ़ी टॉप नॉच डिस्प्ले क्वालिटी मिलती है आपको इस प्राइस सेगमेंट में, मतलब ये वॉच आपको थ्री फोर डबल नाइन की देखने को मिल जाएगी। बाकी बात कर लेते हैं अदर फीचर्स के बारे में।
चलते हैं और बात कर लेते हैं स्मार्ट वॉच के यूआई के बारे में। तो आप लोगों को फायर वोल्ट की मोस्टली स्मार्ट वॉचेस में सेम यूआई देखने को मिलती है। तो यहाँ पर भी आप लोग ऊपर स्वाइप अप करोगे तो सेटिंग यहाँ पे शॉर्टकट देखने को मिल जाएंगे, जहाँ पे आपको battery percentage, do not disturb, brightness को यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हो, device information, torch and call का ऑप्शन मिल जाता है। सेटिंग की बात करूँ तो यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे फंक्शन देखने को मिल जाएंगे, जिसको यहाँ से एनेबल डिसेबल कर सकते हो। सबसे पहले यहाँ पे आपको मिलता है मेन्यू स्टाइल, जिसके अंदर आपको थ्री टाइप्स के मेन्यू स्टाइल मिल जाते हैं, तो अपने चॉइस के अकॉर्डिंग इसको आप सेलेक्ट कर सकते हो। और इसी के नीचे आपको डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाता है, जिसके अंदर आपको वॉच फेस चेंज करने का ऑप्शन मिलता है। इसके अलावा ब्राइटनेस, स्क्रीन टाइम यहाँ पे आप सेट कर सकते हो, जिसके अंदर आपको मैक्सिमम थर्टी सेकंड का ऑप्शन मिलता है। और इसके अलावा यहाँ पे आपको रेज टू वेकअप को यहाँ से एनेबल कर सकते हो। इसके अलावा ए ओ डी क्लॉक, मतलब यहाँ पे आपको ए ओ डी में दो वॉच फेस देखने को मिल जाएंगे, डिजिटल और एनालॉग। इसके अलावा battery, vibration, language, Q R code, set time, system, system information, shutdown and reset का ऑप्शन मिल जाएगा। बाकी अगर आप लोग नीचे स्वाइप अप करते हो तो नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा राइट से स्वाइप अप करने पर आपको विजिट के शॉर्टकट देखने को मिलते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको एक्टिविटी शो हो जाएगी। इसके अलावा heart rate, weather forecast, music control, sports mode, तो ये सब कुछ यहाँ से आपको देखने को मिल जाएंगे राइट से स्वाइप अप करने पे। और अगर आप लोग लेफ्ट से स्वाइप अप करोगे तो मेन मेन्यू में चले जाते हो, जहाँ पे आपको वॉच के सारे फीचर्स शो हो जाते हैं। तो बात कर लेते हैं इन्हीं फीचर्स के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको टेलीफोन का ऑप्शन, मतलब कि कॉल सेटिंग मिल जाती है, जिसके अंदर आप डायल कर सकते हो नंबर्स को और कॉल लगा सकते हो यहाँ से। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको कॉल रिकॉर्ड्स भी देखने को मिल जाएंगे, जो भी आपने रिसेंटली कॉल लगाया होगा वो सब यहाँ पे आपको शो हो जाएंगे। और इसके अलावा मिलता है यहाँ पे आपको वॉइस असिस्टेंट, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है वॉच में जो आपको प्रोवाइड की गई है। बाकी यहाँ पे आपको वर्कआउट देखने को मिल जाएंगे, काफ़ी सारे स्पोर्ट्स मोड प्रोवाइड किए गए हैं इसके अंदर। और इसी के साथ साथ यहाँ पे आपको workout record, heart rate, sleep monitor, S P O two and messages, मतलब कि आपका notification, weather forecast, female health care, music control, breath training, stop watch, timer, alarm, set time and यहाँ पे आपको फाइंड माई फ़ोन और सेटिंग के बारे में मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया था। ओवरऑल बात करूँ वॉच के यूआई परफॉर्मेंस के बारे में तो अभी तक काफ़ी ज़्यादा स्मूथली वर्क कर रही है। यहाँ पे आप लोग खुद भी देख पाओगे, कहीं से भी लैग करती हुई नहीं दिख रही है स्मार्ट वॉच। तो यूआई के मामले में काफ़ी बढ़िया परफॉर्म कर रही है स्मार्ट वॉच। वाटर रेजिस्टेंस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको आई पी सिक्सटी एट की रेटिंग प्रोवाइड की गई, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है यार, मतलब अब तक आई पी सिक्सटी सेवन ही देखने को मिल रही थी। बाकी बात कर लेते हैं बैटरी बैकअप की। कंपनी यहाँ पे क्लेम करती है सेवन डेज़ का, बट हाँ इस वॉच को आप आराम से नॉर्मली यूज़ कर पाओगे चार से पाँच दिन। कॉलिंग और ए ओ डी के साथ इस वॉच में आपको एक से दो दिन का ही बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। अब चलते हैं फटाफट एक्यूरेसी भी टेस्ट कर लेते हैं और देखते हैं हार्ट रेट और एस पी ओ टू के अंदर ही वॉच हमें क्या रेटिंग प्रोवाइड करती है। तो सबसे पहले इस वॉच में मैंने एस पी ओ टू को चेक किया है और आप लोग यहाँ पे खुद भी देख पा रहे हो, बहुत ज़्यादा फर्क देखने को नहीं मिलता है, सिर्फ और सिर्फ एक रीडिंग का फर्क देखने को मिलेगा। एंड वहीं बात करूँ हार्ट रेट के बारे में तो इसको भी मैंने कई मरतबा चेक किया था और आप लोग यहाँ पे खुद भी देख पा रहे हो, यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ एक से दो रीडिंग का फर्क देखने को मिलता है। एंड वहीं बात करूँ सेंसर की, तो इस वॉच को मैंने हवा में टेस्ट किया था तो वहाँ भी आपको कोई रीडिंग प्रोवाइड नहीं करती है स्मार्ट वॉच। तो ओवरऑल एक्यूरेसी के बारे में बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको 80 टू 90 परसेंट की एक्यूरेसी प्रोवाइड कर रही है। अब जल्दी से कॉलिंग टेस्ट भी कर लेते हैं और आप लोगों को दिखा देता हूँ कैसी स्मार्ट वॉच की कॉलिंग क्वालिटी।
हेलो।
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 हाँ भाई, आवाज़ आ रही है क्या मेरी?
हाँ आ रही है।
अरे मैं ना वॉच से कॉल कर रहा था, इसलिए पूछ रहा हूँ सीधा कि आवाज़ कैसी आ रही है।
अच्छा।
हाँ, आवाज़ साफ़ आ रही है मेरी?
हाँ थोड़ा बाहर हो, शोर है कुछ ज्यादा ही।
अच्छा, मेरी आवाज़ क्या साफ़ आ रही है?
हाँ सही आ रही है।
अच्छा, ऐसा लग रहा है कि वॉच से कॉल कर रहा हूँ।
हाँ कभी कभी थोड़ी कम आ रही है।
हाँ, मैं दूर से बात कर रहा हूँ थोड़ा, मतलब माइक टेबल पे है।
अच्छा अच्छा अच्छा, फिर तो ठीक है।
हाँ चलो, मैं करता हूँ तुमसे बाद में बात, ठीक है?
Okay okay.
ठीक।
तो।
कॉलिंग क्लिप्स आप लोगों ने देख ली है, आप लोगों को एक आइडिया मिल गया होगा। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आप लोगों को कैसी लगी। बाकी मुझे तो काफ़ी ज़बरदस्त लगी कॉलिंग क्वालिटी यार, यहाँ पे काफ़ी लाउड आवाज़ आ रही थी सामने वाले की। अब आते हैं कंक्लूजन पे और बात कर लेते हैं ये स्मार्ट वॉच आपको लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए। तो यार देखो, अगर आप लोग कोई प्रीमियम सेगमेंट की स्मार्ट वॉच देख रहे हो राउंड डायल के साथ, तो डेफिनेटली आप लोग इस स्मार्ट वॉच को चेकआउट कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे आपको जितने भी फीचर्स प्रोवाइड किए गए हैं वो बहुत अच्छी तरीके से वर्क भी करते हैं, चाहे वो एक्यूरेसी हो या फिर कॉलिंग हो। और बाकी मैंने आप लोगों को सारी चीज़ें टेस्ट करके दिखा दी है वीडियो में, तो आप लोग खुद भी डिसाइड कर सकते हो कि आपको ये स्मार्ट वॉच लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो स्मार्ट वॉच में तो जाके चेकआउट कर सकते हो। सो यार यही थी आज की वीडियो, मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट वीडियो को लाइक कर देना, और अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब भी कर देना। मैं मिलता हूँ आप लोगों से ऐसी किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।